जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube channel Atul Tech Bazaar में। दोस्तों रिसेंटली लॉन्च हुए बजट सेगमेंट के दो 5G mobile हमारे पास में Redmi 13C 5G device और Poco M6 5G device. Back side आप देख सकते हो दोनों ही मोबाइल में पॉलीकार्बोनेट बैक है, बट कलर रिफ्लेक्टिव डिज़ाइन मिलता है और सेम यहाँ पे 50 मेगापिक्सल प्राइमरी सेंसर दोनों ही डिवाइस में मिलता है। यहाँ पे दोस्तों Poco M6 5G device या फिर Redmi 13C 5G device दोनों का ही जो वेट है 195 ग्राम का है एंड ये 8.19 mm थिकनेस के साथ में आता है। दोनों ही डिवाइस में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का सपोर्ट मिल जाता है। दोनों ही डिवाइस में मिनी टॉप डिस्प्ले मिलता है जो कि 6.74 इंचेस का एक एच डी प्लस डिस्प्ले है, बट ये 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में आता है। इतना ही नहीं दोस्तों, यहाँ पे आपको 600 निट्स ब्राइटनेस का सपोर्ट मिलता है, तो ब्राइटनेस आप देख सकते हो काफ़ी यहाँ पे बढ़िया है। इसके अलावा यहाँ पे गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन इस प्राइस सेगमेंट में मिल जाता है। MIUI 14 Android 13 stable update के साथ दोनों ही डिवाइस आती है एंड यहाँ पे वर्चुअल रैम यानी रैम एक्सपेंशन का सपोर्ट भी मिल जाता है। दोनों ही डिवाइस में सेम प्रोसेसर प्रोवाइड किया गया है, मीडियाटेक डायमेंसिटी 6100 प्लस वाला। यहाँ पे दोस्तों दोनों ही डिवाइस में 5000 mAh की बैटरी एंड 18 वाट की चार्जिंग प्रोवाइड की गई है। इस वीडियो में दोनों ही डिवाइस का हम comparison plus full speed test आपके लिए लेके आ गए हैं। देखते हैं कौन से डिवाइस का परफॉर्मेंस बेहतर मिलता है। दोस्तों चैनल पर नए हो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी ऐसे वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों दोनों ही मोबाइल का बूटिंग टेस्ट कर लेते हैं। सेम टाइमिंग पे हमने दोनों ही डिवाइस को यहाँ पे रिबूट करने के लिए छोड़ दिया है एंड थोड़ा सा हमने यहाँ पे फास्ट फॉरवर्ड कर दिया ताकि फटाफट से हमें यहाँ पे रिजल्ट मिल सके। मी और पोको दोनों के ही अपने अपने यहाँ पे बूटिंग लोगो आ चुके हैं एंड यहाँ पे देखते हैं कि सबसे पहले बूटिंग स्क्रीन किस डिवाइस में देखने को मिलती है। शॉकिंगली दोस्तों दोनों ही डिवाइस जो है सेम टाइमिंग पे यहाँ पे बूट हुई है और दोनों ही डिवाइस बूटिंग टेस्ट में पास होती है। यहाँ पर दोस्तों सेकेंड टेस्ट जो हम करने वाले हैं वो ऐप डाउनलोडिंग टेस्ट करने वाले हैं। आप देख सकते हो दोनों ही मोबाइल जो है Realme X7 same WiFi से कनेक्टेड है। यहाँ पे दोस्तों हम इंस्टाग्राम जो कि 50 MB के आसपास की ऐप है इसे डाउनलोड करने वाले हैं। इससे भी दोस्तों थोड़ा सा हमने यहाँ पे फास्ट फॉरवर्ड कर दिया था कि फटाफट फटाफट से हमें यहाँ पे प्ले बटन ब्लू कलर का दिख जाए कौन से मोबाइल में आने वाला है। देखते हैं यहाँ पे आप देख सकते हो क्लियरली Redmi 13C में यहाँ पे ओपन का बटन आ चुका है और Poco M6 Pro थोड़ा सा यहाँ पे पीछे रह जाता है। इस टेस्ट में Redmi 13C winner बनता है। यहाँ पे दोस्तों नेक्स्ट टेस्ट हम डाउनलोडिंग अपलोडिंग स्पीड टेस्ट करने वाले हैं। ये हम यहाँ पे आउटर में करने वाले हैं और देखते हैं कि यहाँ पे सबसे पहले डाउनलोडिंग अपलोडिंग स्पीड सबसे ज़्यादा किसकी मिलती है। सबसे पहले Redmi 13C हमने टैप किया है, then उसके बाद यहाँ पे Poco M6 5G device पे टैप किया है एंड यहाँ पे दोस्तों थोड़ी सी यहाँ डाउनलोडिंग स्पीड दोनों ही डिवाइस में कम मिलती है, लेकिन अपलोडिंग स्पीड यहाँ पे आप देख सकते हो जो कि 13C में ज़्यादा देखने को मिलती है। यहाँ पे नेक्स्ट टेस्ट हम काइनमास्टर ऐप के through video rendering speed test करने वाले हैं। उससे पहले परफॉर्मेंस आप देख सकते हो। यहाँ पे दोस्तों दोनों ही 10-11 हज़ार रुपये के मोबाइल है, लेकिन 1440p यानी QHD तक का यहाँ पे आउटपुट आप वीडियो में ले सकते हो, जो कि काफ़ी अच्छी बात है।
यहाँ पे दोस्तों सेम सेम ही भी वीडियो लेने वाले हैं जो कि सेम यहाँ पे एमबी का है और 1440p 60 FPS दोनों में ही मैक्स ऑप्शन मिलता है, इसलिए यहाँ पे वीडियो रेंडरिंग टेस्ट इसी में करने वाले हैं। यहाँ पे थोड़ा सा हमने अगेन से फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है और रिजल्ट आपके सामने है। Redmi 13C जो है वो थोड़ा सा पहले वीडियो रेंडर करके देता है, यानी कि एक दो सेकंड का ही अंतर है। वैसे दोनों में ही सेम परफॉर्मेंस आपको मिलने वाला है। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे हम सीपीयू थ्रोटलिंग टेस्ट करने वाले हैं एंड इससे मैक्सिमम ये पता चल जाता है कि भैया अगर आप मल्टीटास्किंग गेमिंग वगैरह कर रहे हो, कोई हार्डवर्क कर रहे हो तो सीपीयू को कितना थ्रोटल, कितना स्ट्रगल करना पड़ता है। टेस्ट कर रहे थे, लाइट चली गई है, बट आपको यहाँ पे हम स्कोर जरूर से दिखाएंगे। दोनों में ही आप देख सकते हो यहाँ पे आपको ग्रीन लाइन ग्रीन ग्राफ अच्छा दिख रहा होगा और यहाँ पे 91 वर्सेस 90 का स्कोर है। अगेन दोनों में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, ऑलमोस्ट सेम स्कोर ही यहाँ पे दोनों ही डिवाइस मिलता है, परफॉर्मेंस भी दोनों में ही सेम देखने को मिलेगा। हम यहाँ पे ऐप ओपनिंग टेस्ट करने वाले हैं। नेक्स्ट कुछ ऑनलाइन ऑफलाइन गेम और कुछ सिस्टम ऐप को हमने यहाँ पे कलेक्ट किया है। सबसे पहले यहाँ पे कैमरा ऐप को ओपन करते हैं, देखते हैं कौन सा मोबाइल यहाँ पे पहले इस ऐप को ओपन कर पाता है। दोनों ही मोबाइल ने सेम टाइमिंग पे इसे ओपन किया है। नेक्स्ट दोस्तों एंटुटू बेंचमार्क स्कोर ऐप को ओपन करते हैं, साथ में एंटुटू बेंचमार्क स्कोर भी चेक कर लेंगे। थोड़ा सा पहले Poco M6 5G device ने ओपन किया है। एंटुटू बेंचमार्क स्कोर आप देख सकते हो अब वो 4 लाख का दोनों ही डिवाइस में देखने को मिलता है। सीपीयू जीपीयू स्कोर भी नियर बाई ही देखने को मिलता है। अगेन से दोनों में ही आपको सेम टाइप का परफॉर्मेंस मिलेगा। नेक्स्ट दोस्तों टेम्पल रन गेम को ओपन करते हैं, देखते हैं यहाँ पे सबसे पहले प्ले बटन किस मोबाइल में हमें देखने को मिलता है, Redmi 13C या फिर Poco M6 5G device. Poco M6 5G device ने यहाँ पे प्ले बटन पहले प्रोवाइड कर दिया है। नेक्स्ट यहाँ पे कैंडी क्रश गेम को ओपन करके देखते हैं, देखते हैं यहाँ पे सबसे पहले प्ले बटन कौन सा मोबाइल प्रोवाइड करता है। दोनों ही सेम टाइमिंग पे यहाँ पे प्ले बटन प्रोवाइड करते हैं, काफ़ी अच्छी बात है, दोनों ही इक्वल इक्वल ही चल रहे हैं। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे हम कृष्णा गेम को ओपन करते हैं, देखते हैं यहाँ पे सबसे पहले कौन सा मोबाइल, अगेन से दोनों ही मोबाइल ने सेम टाइमिंग पे इस ऐप को, इस गेम को ओपन किया है। नेक्स्ट यहाँ पे लूडो किंग गेम को भी देख लेते हैं, तो यहाँ पे Redmi 13C डिवाइस ने इससे पहले ओपन किया है। नेक्स्ट यूट्यूब ऐप को ओपन करते हैं, जिसमें आप ये वीडियो देख रहे हो, अच्छा लग रहा हो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। Redmi 13C ने इसे पहले ओपन कर दिया है। अगला दोस्तों यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र ऐप को ओपन करते हैं और देखते हैं कि यहाँ पे सबसे पहले गूगल को कौन ओपन करता है। दोनों ने ही सेम टाइमिंग पे इसे ओपन किया है। Next online shopping app Flipkart को ओपन करते हैं एंड यहाँ पे भी सेम ही रिजल्ट हमें देखने को मिलता है। सेम टाइमिंग पे दोनों ही डिवाइस ने इसे ओपन किया है। एक और ऑनलाइन शॉपिंग ऐप अमेजन को ओपन करते हैं और अगेन से यहाँ पे क्या रिजल्ट मिलता है, यहाँ पे Poco M6 5G device ने इसे पहले ओपन किया है। बैकग्राउंड में काफ़ी सारी ऐप्स रन हो चुकी है, फटाफट से रैम मैनेजमेंट चेक करते हैं।
तो ये तो दोस्तों दोनों ही डिवाइस के बीच में डीपेस्ट डीपेस्ट स्पीड टेस्ट ऑलमोस्ट सारे टेस्ट में इक्वल इक्वल टाइप से ही रिजल्ट देखने को मिलते हैं। दोनों ही डिवाइस में same O S M U I fourteen Android thirteen and same processor MediaTek Dimensity six thousand one hundred plus वाला है। थोड़ा बहुत यहाँ पे बैक साइड में आपको डिज़ाइन जो है वो चेंज देखने को मिलता है। Redmi 13C में स्टार ट्रेल डिज़ाइन है और POCO M6 5G device में स्काई डांस वाले डिज़ाइन देखने को मिलती है। तो यहाँ पे कैमरा भी इक्वल ही टाइप का है और परफॉर्मेंस भी यहाँ पे मोस्टली हमें इक्वल टाइप का ही देखने को मिला है। यहाँ पे दोनों ही डिवाइस की प्राइसिंग के बारे में बात करें तो जो बेस वेरिएंट है यहाँ पे एक हज़ार रुपये का डिफरेंस है, एक हज़ार आसपास, एक हज़ार या फिर पाँच सौ रुपये के आसपास जो है वो Redmi 13C थोड़ा सा कॉस्टली है। बाकी परफॉर्मेंस यहाँ पे मोस्टली सेम ही देखने को मिलता है। इवन दोस्तों जो रैम मैनेजमेंट है दोनों ही डिवाइस का यहाँ पे काफ़ी बेस्ट देखने को मिलता है। दोनों ही डिवाइस के रिगार्डिंग हमने डीप रिव्यू वीडियो चैनल पे अपलोड किया है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स एंड स्क्रीन में भी आपको सारी लिंक्स मिल जाएगी। चैनल पे और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट वीडियो अवेलेबल है, चेकआउट जरूर से करिएगा। और इन दोनों ही मोबाइल के रिगार्डिंग अगर आपके कोई डाउट कोई क्वेश्चन है तो आप सिंपली हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में। तब तक के लिए बोलते रहिए, वंदे मातरम।